हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में, वो है आपका प्रधानमंत्री रोजगार सृजन योजना। ठीक है, क्या है, कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं, इसमें क्या क्या क्राइटेरिया है, कितनी सब्सिडी मिलेगी, इन सभी चीज़ों की इंफॉर्मेशन मैं आपको दूंगी इस वीडियो में। तो इसी तरीके से मेरे साथ बने रहिए और देखिए कि ये कितना यूजफुल रहेगा। तो हम बात कर रहे हैं किसकी, प्रधानमंत्री रोजगार सृजन योजना। इसके बारे में अगर आप देखेंगे तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं, उसकी, उसके लिए यहाँ पे आपको जानना जरूरी है। तो पहली चीज की ये जो प्रधानमंत्री एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम है ये क्या है, ये जितने भी किसी भी राज्य में, किसी भी जिले में या किसी भी तहसील में कोई भी व्यक्ति जो कि आठवीं पास हो या उसकी उम्र जो है वो अठारह वर्ष का हो चुका है, तो वो सभी अगर किसी भी तरीके का बिजनेस करना चाहते हैं तो उसके लिए क्या करेगी सरकार, आपको पैसा देगी। तो बिजनेस किस सेक्टर में करना है ये आपको यहाँ पर बताया जाएगा। तो बेसिकली ये दो सेक्टर में काम करने के लिए सरकार आपको पैसा देगी। एक तो है आपका मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, ठीक है, जिसमें क्या करेंगे आप किसी प्रोडक्ट को बनाएंगे। कौन कौन से प्रोडक्ट में आप ऐसे अप्लाई कर सकते हैं, जैसे टेक्सटाइल हो गया, यानी कि आप कोई कपड़ा बना रहे हैं, या फिर आप कह सकते हैं प्लास्टिक का कोई सामान बना रहे हैं, डब्बे हो गए या फिर बॉटल्स हो गई, है ना, इस तरीके का कुछ हो गया, या फिर कोई फूड से रिलेटेड आप आइटम बना रहे हैं, चिप्स हो गया, कुकीज हो गए, इस तरीके का कुछ मैन्युफैक्चरिंग अगर आप करना चाहते हैं तो सरकार आपको पैसा देगी। इसी तरीके से अगर हम बात करें कि सर्विस सेक्टर, दो सेक्टर हैं, एक है मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर यानी कि आप किसी चीज का उत्पादन कर सकते हैं, और दूसरा है सर्विस सेक्टर। सर्विस सेक्टर की अगर हम यहाँ पर बात करें तो उसमें क्या होगा, उसमें आप किसी भी तरीके की सर्विस देंगे, जैसे कि जैसे कि आप कोई बुटीक खोल सकते हैं, जैसे कि आप कोई ब्यूटी पार्लर खोल सकते हैं, कोई कंप्यूटर इंस्टीट्यूट खोल सकते हैं, जिससे कि आप सीधे सीधे मानव हित में क्या करेंगे, कार्य करेंगे। तो इस सभी के लिए क्या करेगी सरकार, आपको पैसा देगी। ठीक है, तो बेसिकली लेकिन एक चीज का ध्यान रखिएगा, इन सभी चीजों में सर्विस सेक्टर हो या फिर आपका मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, इन दोनों ही क्राइटेरिया में जो निषेध प्रोडक्ट होते हैं, कौन कौन से होते हैं, जैसे बीड़ी, पान, गुटखा, है ना, इस तरीके के जो प्रोडक्ट प्रोडक्ट होते हैं उसकी मैन्युफैक्चरिंग के लिए सरकार आपको पैसा नहीं देगी। तो जिस जिसने भी ये सोचा हुआ था उनका प्लान तो फेल हो गया है, तो वो लोग अप्लाई नहीं कर सकते। याद रखिएगा कितने वर्ष आयु होनी चाहिए, तो आपको कम से कम आप 18 वर्ष के हो, 18 वर्ष से लेके पैंसठ वर्ष के जो लोग हैं उनको लोन प्रोवाइड किया जा रहा है। ठीक है, और जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है वो भी मैंने आपको बता दी है कितनी होनी चाहिए, 8 वर्ष के होने चाहिए। ठीक है, इन सभी चीजों के लिए अब ये जानना जरूरी है कि भाई मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस सेक्टर में कितना पैसा किसको दिया जाएगा। तो मैन्युफैक्चरिंग जो लोग कर रहे हैं, है ना, जो लोग कोई प्रोडक्ट बनाना चाहते हैं, नया प्रोडक्ट उत्पादन करना चाहते हैं, तो उनके लिए 25 लाख तक का लोन दिया जाएगा, ठीक है। और जो लोग सर्विस सेक्टर में कुछ करना चाहते हैं तो उनको कितना अमाउंट दिया जाएगा, उनको 10 लाख तक का अमाउंट यहाँ पर दिया जाएगा। अच्छा, यहाँ पर आप देखेंगे तो इन सभी के लिए कुछ क्राइटेरियाज हैं, ठीक है, कुछ क्राइटेरिया है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तो उसका क्राइटेरिया ये है कि जो मार्जिन आपको यहाँ पर मिलेगा, अगर आप शहरी क्षेत्र में रहते हैं यानी कि अर्बन एरिया में रहते हैं, तो आपको जो सब्सिडी मिलेगी, है ना, वो भी कैटेगरी के कैटेगरी वाइज मिलेगी। साथ ही के साथ आप किस क्षेत्र में रहते हैं इस पे भी डिपेंड करता है। अगर अर्बन क्षेत्र में रहते हैं और आप जनरल कैटेगरी में आते हैं तो आपको 15% की सब्सिडी मिलेगी। और अगर आप आते हैं स्पेशल कैटेगरी, जैसे कि हो गया आपका एससी, एसटी, ओबीसी या भूतपूर्व सैनिक, या कह सकते हो आप जो फिजिकली चैलेंज होते हैं, ऐसे लोगों को 25% का सब्सिडी मिलता है। किसमें? अर्बन एरियाज में। और यही अगर रूरल एरियाज में है, है ना, तो जनरल कैटेगरी वालों को मिलेगा 25% का। और जो स्पेशल कैटेगरी के लोग होते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया एससी, एसटी, ओबीसी, है ना, तो इस कैटेगरी के जो लोग हैं उनको कितना सब्सिडी मिलेगा ग्रामीण क्षेत्र में, तो आप कहेंगे कि 35% मिलेगा, ठीक है। अच्छा, ये तो हो गई नॉर्मल जनरल चीज जो कि आपको पता होनी चाहिए, कितना पैसा मिलेगा, किसको मिलेगा, कितनी सब्सिडी मिलेगी। लेकिन अब आप बैंक से तो ले रहे हैं, आप सरकार से पैसा मांग रहे हैं, लेकिन सरकार को इस चीज की श्योरिटी भी होनी चाहिए कि आप उनको रिटर्न देंगे, है ना। अभी वो आपको हेल्प ही तो कर रहे हैं, सरकार आपको मदद कर रही है कि आप अगर कोई काम करना चाहते हैं, आपको आपके पास पैसा नहीं है, आप पैसा लीजिए और अपना काम शुरू कीजिए। लेकिन कुछ लोग सोचते हैं कि बैठे बैठे बातें बनाएंगे, हम ये कर लेंगे वो कर लेंगे। नहीं, उसके लिए आपको क्या करना है, प्रॉपर प्रोजेक्ट तैयार करना है। जब आप बैंक के पास जाएंगे तो बैंक आपकी सारी स्ट्रैटेजी पूछेगा कि आप कितना पैसा किस चीज में लगाएंगे, कितना आप खरीदेंगे, कितने का सामान खरीदेंगे, है ना, कहाँ से खरीदेंगे, उसकी कॉस्ट क्या होगी, फिर उसकी बनाने में कॉस्ट कितनी होगी, कितना लेबर आप यूज करेंगे, ये सभी जो पूरा खाका है वो आपको तैयार करके बैंक को दिखाना पड़ता है, ठीक है। अब एक चीज यहाँ पर जानने वाली ये भी है कि क्या आपको भी अपनी तरफ से पैसा लगाना है? जी बिल्कुल, आपको अपनी तरफ से भी पैसा लगाना है, क्योंकि अगर मान लीजिए कि आप जनरल कैटेगरी में हैं और आपको कितना पैसा लगाना है, 10% आपको अपनी तरफ से लगाना है। जैसे 25 लाख रुपए आप देंगे तो उसका 10% जो है वो आपको भी लगाना पड़ेगा अपने मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में। और जैसे कि सर्विस सेक्टर में तो उसमें भी 10 लाख दस लाख जो रुपए आपको मिलेंगे सर्विस सेक्टर में, उसका आपको क्या करना है, दस परसेंट आपको लगाना है अगर आप जनरल कैटेगरी में आते हैं। यही अगर आप स्पेशल कैटेगरी में आते हैं तो परसेंटेज पाँच परसेंटेज रह जाता है, ठीक है। तो आ, मतलब पाँच परसेंट आपको लगाना है, बाकी का आ, जो परसेंटेज होगा 95 परसेंट वो कौन देगा, सरकार देगी, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर ये तो हो गई इंफॉर्मेशन, लेकिन इसके लिए हम अप्लाई कैसे करें, तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले गूगल पे जाएंगे और गूगल पे सर्च करेंगे। गूगल पे आपको कुछ नहीं डालना है, आपको सीधे सीधे लिख देना है PMEGP, ठीक है। जैसे ही आप डालोगे एक पेज शुरू आपको ओपन होगा जिसपे लिखा होगा KVIC ऑनलाइन, जिसपे इसके होम पेज पे जाएंगे और यहाँ पर इस तरीके से आपको एक पेज दिखाई देगा और यहाँ पर आपको ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं एप्लीकेशन का, रजिस्टर्ड करने का, है ना, और एग्जिट करने का। तो इसमें आपको पूरा का पूरा ऑनलाइन फॉर्म प्रोसेस है, इसको आप अप्लाई करेंगे ऑनलाइन। सारे डॉक्यूमेंट जो है वो वेरीफाई होने चाहिए, अदरवाइज आपका फॉर्म जो है वो रिजेक्ट हो जाएगा। तो ये यहाँ पे जैसे ही आप अप्लाई करने के लिए ओपन करेंगे तो सबसे पहले पूछा जाएगा कि आपका आधार कार्ड नंबर क्या है, आपका नाम क्या है, आप किस राज्य में रहते हैं, किस एजेंसी में स्पॉन्सर कर रहे हैं, है ना। ये सभी डिटेल्स जो है, आपकी डेट ऑफ बर्थ, किस कैटेगरी में आ रहे हैं, क्वालिफिकेशन क्या है, किस ब्लॉक, जिला और वहाँ का पिन कोड वगैरह, ये सभी इंफॉर्मेशन के बाद आप जब नीचे आएंगे एड्रेस वगैरह देने के बाद, तो यहाँ पर आपको अपनी बैंक डिटेल्स ही देनी है, है ना, क्योंकि पैसे तो आपके बैंक में ही जाएंगे। तो यहाँ पर आपको सारा क्राइटेरिया लिखना है और बाकी आपको यहाँ पर दिया है शिक्षण संस्थान का नाम, जो भी आप करना चाहते हैं वो सभी चीजों की डिटेल आपको देनी है, ठीक है। और यहाँ पर आपका जो भी डिटेल है इसको आप लोग एक बार देख लीजिएगा। जैसे ही आप इसको सबमिट करेंगे पूरी प्रोसेस नेक्स्ट पेज पे पहुंच जाएगी। तो इससे रिलेटेड अगर आपको दिक्कत होती है तो एक हम दूसरा वीडियो भी लेकर आएंगे, लेकिन जितनी भी जो इन्फॉर्मेशन थी इससे रिगार्डिंग वो मैंने आपको शेयर कर दी है। इनकेस आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आप क्या करेंगे, ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, जिससे कि आप इजीली इस पे जाकर क्या करें, इस इसको फॉर्म को फिल कर सकते हैं, ठीक है। तो बाकी इसकी जो कुछ डिटेल्स अगर या कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेरी है, आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपको उस चीज़ का डिटेल इन्फॉर्मेशन दे दिया जाएगा। Thank you so much.